C++ programming सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें।
C++ programming में आज का हमारा टॉपिक है पॉइंटर। पॉइंटर बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है C++ का, इंटरव्यू में बहुत पूछा जाता है ये, ठीक है। फुल एक्सप्लेनेशन मतलब पॉइंटर के बारे में हम आपको हर एक चीज़ बताएंगे, क्या होता है, इसका प्रोग्राम कैसे बनता है, इसका यूज़ क्या है, किस लिए इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन पॉइंटर करता क्या है आपको वो पता होना चाहिए। Pointer is a variable that holds the memory address of another variable. Pointer अपने आप में एक वेरिएबल होता है, ठीक है, और इसका काम क्या होता है, ये किसी दूसरे वेरिएबल के एड्रेस को होल्ड करता है, बस यही होता है पॉइंटर। एग्जाम्पल के लिए मान लो हमारे पास एक वेरिएबल है ए, इसमें वैल्यू है टेन, ठीक है, वेरिएबल ए वैल्यू टेन। अब हम एक पॉइंटर बना रहे हैं तो वैल्यू एट एड्रेस ऑपरेटर के साथ अगर हम कोई वेरिएबल का नेम दे रहे हैं तो वो पॉइंटर बन जाता है। तो ये देखो वेरिएबल ए का एड्रेस इसने होल्ड किया हुआ है, ठीक है, वेरिएबल ए का एड्रेस पॉइंटर के पास है। तो यहाँ पे देखो वेरिएबल ए का मान लो एड्रेस है वन थाउजेंड, तो ये एड्रेस किसके पास है अभी, पॉइंटर के पास है। पॉइंटर का काम ही है वेरिएबल के एड्रेस को होल्ड करना। अब अगर मान लो यहाँ पे हम ए को प्रिंट करेंगे तो क्या आउटपुट आएगा, आउटपुट प्रिंट होगा टेन। और यहाँ पे हम पॉइंटर वेरिएबल को प्रिंट करेंगे तो क्या प्रिंट होगा, पॉइंटर वेरिएबल को प्रिंट करने से आउटपुट आएगा वन थाउजेंड। क्यों? क्योंकि पॉइंटर वेरिएबल ने ए के एड्रेस को होल्ड किया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे हम स्टार पॉइंटर को प्रिंट करेंगे तो स्टार का मतलब वैल्यू ऑफ पॉइंटर। तो इस एक हज़ार एड्रेस को जो पॉइंटर ने होल्ड किया हुआ है, वेरिएबल ए के एड्रेस को जो पॉइंटर ने होल्ड किया हुआ है, इस एड्रेस पे वैल्यू क्या है, इस एड्रेस पे वैल्यू है टेन, तो यहाँ पे टेन प्रिंट होगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम एड्रेस ऑफ ए प्रिंट करेंगे तो ए का एड्रेस क्या है, ए का एड्रेस है वन थाउजेंड वेरिएबल का, मान के चल रहे हैं हम, तो वो एड्रेस यहाँ पे प्रिंट होगा, ठीक है। तो इस तरीके से पॉइंटर का कॉन्सेप्ट होता है और पॉइंटर काम करता है। हम प्रैक्टिकली प्रोग्राम शो करेंगे जिसमें हम और भी बहुत सारा चीज़ आपको डिस्कस करके बताएंगे, लेकिन आपको याद क्या रखना है प्रैक्टिकल में मूव करने से पहले, पॉइंटर के साथ काम करने के लिए हमारे पास दो यूनरी ऑपरेटर होता है, इसको हम बोलते हैं एड्रेस ऑफ ऑपरेटर और इस स्टार को बोलते हैं वैल्यू एट एड्रेस ऑपरेटर, यानी इस एड्रेस पे क्या वैल्यू है उसको पॉइंट करता है ये। तो अभी चलो हम प्रोग्राम बनाते हैं जिसमें हम पॉइंटर का सारा चीज़ डिस्कस करेंगे। देखो यहाँ पे वही सेम प्रोग्राम बना हुआ है, अगर इसको हम एग्जीक्यूट करेंगे तो इसका आउटपुट क्या आना चाहिए, तो चलिए आउटपुट हम देखते हैं। आउटपुट देखो प्रिंट हुआ है, सबसे पहले टेन प्रिंट हुआ है क्योंकि हमने ए को प्रिंट किया है, ए का वैल्यू टेन है। उसके बाद एड्रेस ऑफ ए हमने प्रिंट किया हुआ, तो ये हो गया वेरिएबल ए का एड्रेस। Then क्या हुआ, हमने पॉइंटर पी को प्रिंट किया हुआ है तो ए का एड्रेस ही प्रिंट कर रहा है क्योंकि पॉइंटर ने देखो यहाँ पे ए का एड्रेस होल्ड किया हुआ है। उसके बाद हमने वैल्यू एट एड्रेस ऑपरेटर के साथ पॉइंटर को प्रिंट किया हुआ है तो टेन प्रिंट हुआ, इसका मतलब इस वाले एड्रेस पे वैल्यू क्या है, टेन है, ठीक है। अब अगर इसमें हम थोड़ा सा और चेंजेस करें जैसे मान लो अभी हम क्या प्रिंट करें, अभी हम पॉइंटर का एड्रेस प्रिंट करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो पॉइंटर का एड्रेस क्या प्रिंट होना चाहिए, कुछ भी एक अल्फ़ा न्यूमेरिक नंबर यहाँ पे भी प्रिंट होगा। ये देखो ये वाला है पॉइंटर का एड्रेस, ठीक है, ये पॉइंटर का खुद का एड्रेस है, ओके। अब इस प्रोग्राम में हम और भी चेंजेस कर सकते हैं, हम चाहें तो एक और पॉइंटर हम क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम डबल स्टार देके कोई भी पॉइंटर क्रिएट करते हैं तो वो कहलाता है पॉइंटर टू पॉइंटर, ठीक है। आ, ये वाला हो गया हमारा क्या, ये हो गया हमारा पॉइंटर, उसके बाद ये वाला हमारा हो गया पॉइंटर टू पॉइंटर, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, बहुत ही सिंपल सा रिक्वायरमेंट अब हम यहाँ पे अगेन परफॉर्म करने वाले हैं। ये जो हमारा पॉइंटर टू पॉइंटर है ये क्या करेगा, पहले वाले पॉइंटर के एड्रेस को होल्ड करेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे भी होल्ड करा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, हमें जस्ट यहाँ पे लिखना पड़ेगा एम परसेंट ऑफ पी, क्योंकि पॉइंटर का नेचर ही होता है किसी वेरिएबल के एड्रेस को होल्ड करना, तो पॉइंटर अपने आप में भी एक वेरिएबल है, तो एक पॉइंटर दूसरे पॉइंटर के एड्रेस को होल्ड कर सकता है, वो पॉइंटर टू पॉइंटर होना चाहिए, ठीक है। तो अभी यहाँ पे अगर हम क्यू के साथ ऑपरेशन परफॉर्म करें, सेम ऑपरेशन, तो क्या आउटपुट आना चाहिए। जैसे सबसे पहले अगर हम नॉर्मली क्या करें, क्यू को प्रिंट कर दें, ओके। उसके बाद क्यू प्रिंट होने के बाद हम स्टार क्यू को प्रिंट कर दें, ठीक है। देन हम चाहते हैं कि क्या प्रिंट हो, हम चाहते हैं कि डबल स्टार के साथ क्यू प्रिंट हो जाए, ओके। उसके बाद लास्ट में क्या बच गया, मान लो एड्रेस ऑफ क्यू प्रिंट कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप बताओ क्या प्रिंट होना चाहिए। यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए एड्रेस ऑफ पी, ठीक है, पी का एड्रेस प्रिंट होना चाहिए क्योंकि क्यू के पास पी का एड्रेस है, ओके। उसके बाद यहाँ पे क्या प्रिंट होना चाहिए, यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए एड्रेस ऑफ ए, ठीक है। ए क्यों, क्योंकि इस क्यू के पास क्या है, पॉइंटर पी का एड्रेस है, और पॉइंटर पी के पास वैल्यू क्या है, पॉइंटर पी के पास ये वैल्यू है, तो स्टार का मतलब वैल्यू को फोकस करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अभी वैल्यू प्रिंट करेगा, सॉरी यहाँ पे, ओके, वैल्यू ऑफ ए, और यहाँ पे तो क्यू अपना ही एड्रेस प्रिंट करेगा, ठीक है। तो चलो रन करते देखते हैं कि आउटपुट सेम आता है कि नहीं। अभी हम फोकस करने वाले हैं यहाँ से, ठीक है। ये हो गया क्या, ये हो गया हमारा क्यू का रिजल्ट।
ठीक है, एड्रेस ऑफ पी, पी का एड्रेस, पॉइंटर पी का एड्रेस, फिर ये हो गया वेरिएबल ए का एड्रेस। उसके बाद देखो टेन वैल्यू ऑफ ए, उसके बाद ये हमारा पॉइंटर क्यू का एड्रेस है, ठीक है। तो ये न्यू है चार रिजल्ट जो कि पॉइंटर टू पॉइंटर का रिजल्ट है। ओके, तो इस तरीके से सी प्लस प्लस में पॉइंटर का कॉन्सेप्ट होता है, जिसमें पॉइंटर किसी वेरिएबल के एड्रेस को होल्ड करता है और उस एड्रेस के थ्रू वो उसके वैल्यू को भी एक्सेस कर सकता है। पॉइंटर यूज़ करने का मेन पर्पस होता है डायनेमिक रन टाइम में मेमोरी को मैनेज करने के लिए, एलोकेट डी एलोकेट हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से। इसीलिए आप देखेंगे जब आप डेटा स्ट्रक्चर पढ़ेंगे तो डेटा स्ट्रक्चर का सारा कॉन्सेप्ट पॉइंटर पे ही डिपेंड है, ठीक है। वहाँ पे आपको कैलोक, मैलोक बहुत सारे फंक्शंस मिलेंगे जिनका यूज़ हम पॉइंटर के साथ करके रन टाइम में मेमोरी क्रिएट करेंगे, उसको डिक्रीज़ करेंगे, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से मेमोरी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसलिए पॉइंटर का कॉन्सेप्ट है सी प्लस प्लस में, ठीक है। और उसी मेमोरी को मैनेज करने के लिए, एफिशिएंटली काम करने के लिए ही पॉइंटर है सी प्लस प्लस में। ओके, तो अगर आपको समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करिएगा।